Juhi Chawla Hindi film industry का एक ऐसा चेहरा जो कभी अपनी एक मुस्कान से लाखों का दिल जीत लेता था। एक ऐसा नाम जिसने न केवल अपनी एक्टिंग से बल्कि अपनी सादगी से भी लोगों के दिलों में जगह बनाई। तेरह नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को हरियाणा के अंबाला शहर में एक पंजाबी परिवार में juhi chawla का जन्म हुआ था। इनके पिता doctor S Chawla Indian revenue service में ऑफिसर थे। आज हम आपको juhi chawla की जिंदगी का एक ऐसा किस्सा बताएंगे जो आपने शायद ही पहले कभी सुना होगा। जूही का ये किस्सा जुड़ा है salman khan के साथ, लेकिन इससे पहले जानते हैं जूही की जिंदगी से जुड़ी कुछ और अहम बातें। juhi chawla की पढ़ाई मुंबई के फोर्ट कॉन्वेंट स्कूल में हुई थी। मुंबई के ही सिडनैम कॉलेज से इन्होंने एच आर में ग्रेजुएशन किया था। खूबसूरत चेहरे और प्यारी सी मुस्कान वाली juhi chawla ने सन उन्नीस सौ चौरासी में मिस इंडिया कंपटीशन में हिस्सा लिया और इसे जीत भी लिया। मिस इंडिया बनने पर जूही को एक्ट्रेस रेखा ने ताज पहनाया था। इसके बाद इसी साल जूही ने अमेरिका के मायामी शहर में हुए मिस यूनिवर्स ब्यूटी पेजेंट में भी भारत की तरफ से हिस्सा लिया। इन्हें बेस्ट नेशनल कॉस्ट्यूम अवार्ड से सम्मानित किया गया। इस बात से काफी कम लोग वाकिफ हैं कि जूही ने तीन सालों तक कथक की विधिवत ट्रेनिंग ली है और ये एक बेहद शानदार डांसर भी हैं, लेकिन बाद में मजबूरी में इन्हें कथक छोड़ना पड़ा और इसका दुख इन्हें आज भी होता है। बात अगर इनके फिल्मी करियर की करें तो सन उन्नीस सौ छियासी में इन्होंने सल्तनत नाम की फिल्म से बॉलीवुड में अपनी पारी का आगाज किया। फिल्म में इनके हीरो थे महान एक्टर शशि कपूर के बेटे करण कपूर और उनकी भी ये पहली ही फिल्म थी। ये फिल्म फ्लॉप हो गई। इसके बाद जूही ने रुख किया साउथ का और इन्हें कन्नड़ फिल्म प्रेमलोक में काम मिला। उन्नीस सौ सतासी में रविचंद्रन की बनाई इस फिल्म ने सफलता के नए आयाम सेट किए। इस फिल्म से जूही को करियर की शुरुआती सफलता मिल गई। juhi chawla ने एक बार फिर से बॉलीवुड में एंट्री ली फिल्म कयामत से कयामत के जरिए। आमिर खान के साथ जूही की रोमांटिक केमिस्ट्री सिने प्रेमियों को बेहद पसंद आई और ये फिल्म साल उन्नीस सौ अट्ठासी की एक बड़ी हिट फिल्म साबित हुई। आमिर खान को अपनी पहली फिल्म से सक्सेस मिल गई और आमिर जूही को अपने लिए लकी मानने लगे। इस फिल्म में जूही के शानदार काम के लिए इन्हें उस साल का Filmfare best actress award का नॉमिनेशन भी मिला था और लक्स न्यू फेस अवार्ड भी मिला था।
शुरुआत में juhi chawla के बारे में ज़्यादातर लोगों को लगा कि ये केवल रोमांटिक किरदार ही कर सकती हैं, लेकिन लोगों की सोच को बदला फिल्म बोल राधा बोल ने। इस फिल्म में juhi chawla ने गांव की गौरी बनकर इतनी दमदार कॉमेडी की कि ऋषि कपूर इनके जबरदस्त फैन हो गए। जूही कितनी शानदार अदाकारा हैं, इसकी एक और बानगी देखने को मिली फिल्म राजू बन गया जेंटलमैन में। इस फिल्म में शाहरुख खान की नॉन ग्लैमरस प्रेमिका juhi chawla को लोगों ने खूब पसंद किया। साल उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई डर फिल्म juhi chawla के करियर की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक रही। इस फिल्म में जूही ने डर और रोमांस का ऐसा तड़का लगाया कि दर्शक इन पर फिदा हो गए। डर फिल्म में juhi chawla ने इतनी खूबसूरत एक्टिंग की थी कि उस दौर के हर बड़े फिल्मी पंडित ने जूही की एक्टिंग की जमकर तारीफ की थी। juhi chawla इतनी तेजी से सफलता हासिल करती जा रही थी कि बॉलीवुड का हर बड़ा हीरो इनके साथ काम करना चाहता था, लेकिन एक हीरो ऐसा भी था जो इनसे शादी करना चाहता था। ये हीरो था salman Khan. Salman juhi को बेहद पसंद करने लगे थे। जूही संग शादी के ख्वाब भी सलमान देखने लगे थे। खुद सलमान ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि वो जूही से शादी करना चाहते थे। सलमान जूही से अपनी शादी का प्रपोजल लेकर उनके पिता के पास उनके घर पहुंच गए। सलमान पूरे कॉन्फिडेंस में थे। उन्हें लग रहा था कि जूही के पिता जूही से उनकी शादी के लिए तुरंत हाँ कह देंगे, लेकिन हुआ इसके ठीक उलट। जूही के पिता ने सलमान की बात सुनते ही साफ इनकार कर दिया। सलमान का दिल टूट गया और वो वापस अपने घर लौट आए। सलमान ने इस घटना के कुछ सालों बाद कहा था कि उन्हें समझ नहीं आया कि जूही के पिता ने उनसे जूही की शादी के लिए क्यों इनकार किया था। अगर आपने कभी जूही और सलमान पर गौर किया हो तो आपको मालूम चलेगा कि जूही और सलमान ने कभी भी कोई फिल्म साथ नहीं की है। इस बारे में सलमान कहते हैं कि उन्हें कोई परेशानी नहीं है, लेकिन ना जाने क्यों जूही उनके साथ काम नहीं करना चाहती। सिल्वर स्क्रीन पर केवल एक दफा सलमान और जूही साथ में नजर आए हैं। उन्नीस सौ संतानवे में रिलीज हुई फिल्म deewana mastana में कोर्ट मैरिज के सीन में ये दोनों साथ नजर आए थे और उसके बाद भी आज तक कभी जूही ने सलमान संग काम नहीं किया। juhi chawla ने साल उन्नीस सौ पंचानवे में बिजनेसमैन जय मेहता से शादी की थी, लेकिन अपनी शादी को जूही ने सालों तक छिपा कर रखा था। बाद में जब जूही ने दुनिया को अपनी शादी की खबर दी तो उन्होंने कहा कि शादी के वक्त वो अपने करियर के पीक पर थी। ऐसे में अगर उनकी शादी की खबर फैल जाती तो हो सकता था कि उनके करियर पर इसका बुरा असर पड़ता।
जय मेहता और जूही के दो बच्चे हैं। जूही की एक बेटी है जिसका नाम है जानवी मेहता और इनका एक बेटा भी है जिसका नाम है अर्जुन मेहता। जूही के दोनों बच्चे इस वक्त इंग्लैंड में रहकर पढ़ाई कर रहे हैं। जूही की जिंदगी का एक पहलू बेहद दुखद भी है और ये पहलू जुड़ा है इनके भाई और बहन से। जूही के माता-पिता की तीन संतानें थी, बड़ी बेटी जूही, छोटी बेटी सोनिया और सबसे छोटा बेटा बॉबी चावला। बॉबी चावला दरअसल वही शख्स थे जिन्होंने रेड चिलीज एंटरटेनमेंट की स्थापना की थी, लेकिन एक रात जूही के भाई बॉबी चावला को एक तगड़ा स्ट्रोक आया और वो कोमा में चले गए। चार साल बाद यानी दो हज़ार चौदह में कोमा में ही उनकी मौत हो गई। जूही की बहन सोनिया चावला भी दो हज़ार बारह में कैंसर की वजह से दुनिया छोड़कर चली गई थी। भाई और बहन की इस तरह हुई असमय मौत ने जूही और उनके परिवार को तोड़कर रख दिया था।